Hello friends, welcome to Shivakshi Creations. आज हम बेल्ट ब्लाउज की कटिंग बताने वाले हैं। तो उसका नाप हमने यहाँ ले लिया है। नाप आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो आइए अब इसकी कटिंग शुरू करते हैं। यहाँ हमने कपड़े को डबल फोल्ड कर कर रख लिया है। यहाँ लेंथ में एक इंच प्लस कर देंगे, यानी सोलह इंच की लेंथ ले लेंगे। पौने छः इंच के शोल्डर ले लेंगे और यहाँ से छः इंच के आर्म होल ले लेंगे। यहाँ से भी पौने छः इंच लेंगे। एक लाइन खींच देंगे अब इन दोनों को मिलाते हुए। अब हम आर्म होल के लिए डेढ़ इंच की गोलाई देंगे। डेढ़ इंच पर देनी है हमें ये गोलाई। यहाँ से इसका हाफ ले लेंगे आर्म होल का तीन इंच। यहाँ से सीने का चौथाई भाग नौ इंच, दो इंच का मार्जिन, तीन इंच की हम यहाँ शोल्डर पट्टी रखेंगे और आठ इंच का हमारा गला है तो हम यहाँ नौ इंच लेंगे क्योंकि आधा इंच हम गले की तरफ डाउन करेंगे इसमें, जिससे गला नहीं उतरे हमारा। तीन इंच की यहाँ गले की चौड़ाई ले लेंगे, एक बॉक्स बना लेंगे गले के लिए। अब गले की गोलाई दे देंगे इस तरह से। यहाँ भी हम सीने का चौथाई भाग रखेंगे नौ इंच और दो इंच का यहाँ भी मार्जिन they देंगे जितना हमने ऊपर दिया है। अब इन्हें सीधी लाइनों से मिला देते हैं। अब हम आधा इंच गले की तरफ शोल्डर को डाउन कर देंगे, इससे हमारे गले उतरने की समस्या ख़त्म हो जाती है। अगर आपके भी कंधे उतरते हैं, गला उतरता है तो आप इस तरह से ज़रूर दें। अब यहाँ पर डाट का निशान लगाएंगे, इसका सेंटर ले लेंगे यानी साढ़े चार इंच पर, और लंबाई लेंगे इस डाट की साढ़े पाँच इंच। अब इसे कट कर लेते हैं। ये देखिए बैक पार्ट हमने कट कर लिया है। अब हम फ्रंट पार्ट की मार्किंग करेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले हम हुकाई की पट्टी के लिए आधा इंच एक्स्ट्रा ले लेंगे, इस तरह लाइन बना देंगे इसके लिए। अब हम ब्लाउज की लंबाई लेंगे तो हमें फ्रंट पार्ट बैक पार्ट से डेढ़ इंच ज़्यादा रखना है। पीछे का सोलह इंच लिया था तो ये साढ़े सत्रह इंच पर मार्किंग करेंगे। शोल्डर लेंगे, ये लेंगे हम पौने छः इंच, पौने छः इंच ही हमने बैक पार्ट में लिए थे। आर्म होल की लंबाई लेंगे साढ़े छः इंच, पीछे के पार्ट में हमने छः इंच ली थी, इसमें साढ़े छः इंच लेंगे। यहाँ से पौने छः इंच बॉक्स बना लेते हैं। अब यहाँ आर्म होल की गोलाई देंगे हम एक इंच पर। बैक पार्ट में हमने डेढ़ इंच पर गोलाई दी थी, इसमें एक इंच पर देंगे। यहाँ से हाफ ले लेंगे सवा तीन इंच और इस पर गोलाई दे देंगे।
यहाँ से सीने का चौथा भाग ले लेंगे, उसमें चौथा इंच प्लस कर देंगे तो ये सवा नौ पर मार्किंग करेंगे। दो इंच का मार्जिन ले लेंगे। ऊपर से हमने बेल्ट की लंबाई ली है चौदह इंच। ये देखिए, ये हम चौदह इंच पर मार्क किया है और यहाँ पर पौन इंच पर ये नोक के लिए पॉइंट लगा दिया हमने और यहाँ से दो इंच, तो इस तरह हमने ये गोलाई दे दी है। ये देखिए, अब यहाँ से हम डाट का निशान लगाएंगे। यहाँ से हमें लेना है सीने का दसवां भाग, तो वो होगा तीन पॉइंट छः इंच। तो यहाँ से हम तीन पॉइंट छः इंच पर मार्किंग करेंगे। ऊपर से लेंगे हम सीने का चौथा भाग प्लस टू इंच, तो ये हो जाएगा नौ और दो ग्यारह इंच। सीने का चौथा भाग होगा नौ इंच, इसमें दो इंच प्लस कर देंगे तो ग्यारह इंच पर इस तरह से मार्किंग कर देंगे, एक सीधी लाइन बना देंगे। तो ये हमारी फर्स्ट डाट आ जाएगी नीचे वाली। अब इसकी चौड़ाई हमें एक इंच इधर रखनी है, एक इंच इधर रखनी है, यानी टोटली हमारी दो इंच की डाट हो जाएगी। अब ये वाला जो हमारा डाट पॉइंट है, इससे हम एक इंच ऊपर निशान लगाएंगे और सीधी लाइन बना देंगे। इस पर हमारी दो डाट आएंगी। अब ये देखिए, इस पॉइंट से डेढ़ इंच की दूरी पर हमारी एक डाट आ जाएगी और इससे डेढ़ इंच की दूरी पर हमारी दूसरी डाट आ गई। अब ये वाली डाट है, इसे हम नीचे डेढ़ इंच की ऊंचाई पर मिला देंगे। ये देखिए, यहाँ से डेढ़ इंच लिया है ये हमने। अब ये इस पॉइंट से नीचे वाले पॉइंट से ढाई इंच पर हम आर्मोल की डाट लेंगे। हमारी नीचे की डाट टोटल दो इंच की रहेगी और बाकी की तीनों डाट हमारी एक एक इंच की रहेंगी। अब हम इसमें से फ्रंट पार्ट और बेल्ट को अलग कर लेते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमने फ्रंट पार्ट और बेल्ट दोनों को अलग कर लिया है। अब हम आस्तीन की कटिंग करेंगे, तो उसके लिए हम फोर फोल्ड में कपड़ा ले लेते हैं। अब हम हमारी आस्तीन की लंबाई लेंगे। आस्तीन की लंबाई है साढ़े छः इंच, इसमें एक इंच प्लस कर देंगे तो साढ़े सात इंच पर मार्किंग करेंगे। एक सीधी लाइन बना देंगे। अब यहाँ से सीने का बारहवां भाग यानी बारह ती छत्तीस, तीन इंच की कैप हाइट ले लेंगे। यहाँ भी सीधी लाइन बना देंगे। अब यहाँ से हमें लेना है सीने का चौथा भाग, उसमें से एक इंच माइनस करके यानी आठ इंच। तो ये कपड़ा कम पड़ रहा है हमारा, इसमें हम साइड में कपड़ा जोड़ लेते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारे पास ये सेम टुकड़ा था तो हमने ये इसमें जोड़ लिया है फोर फोल्ड करके। अब हम मार्किंग करते हैं। अभी सीधी लाइन खींच देंगे हम। यहाँ से सीने का चौथा ही भाग, उसमें से एक इंच माइनस, यानी ये आ जाएगा हमारा आठ इंच। एक तिरछी लाइन बना देंगे ऊपर से यहाँ तक। नीचे से हम मोरी ले लेंगे, मोरी है हमारी बारह इंच, उसका हाफ हो जाएगा छः इंच, दो इंच का मार्जिन।
ऊपर भी हम दो इंच का मार्जिन ले लेंगे अब और इसे मिला देंगे। अब हमें हमारी इस तिरछी लाइन के चार बराबर भाग करने हैं। तो पहले इसका हाफ़ कर लेंगे, हो जाएगा सवा चार इंच। इस पर आधी इंच ऊपर तक मार्क करेंगे। अब एक और भाग कर लेंगे और ऊपर से भी बराबर कर लेंगे इसे, दो पार्ट कर लेंगे इसके। ये देखिए टोटल चार भाग हो गए। अब मिडिल वाले पॉइंट पर आधा इंच ऊपर की तरफ़ जाएँगे और स्केल से यहाँ तक मिला देंगे। ऊपर से गोलाई दे देंगे हल्के हाथों से। ये हमारी बैक आस्तीन की ड्राफ्टिंग हो गई है। अब फ्रंट के लिए हम ये जो हमने निशान लगाया इससे दो पॉइंट ऊपर जाएँगे और नीचे वाले निशान पर दो पॉइंट नीचे जाएँगे। अब इसकी भी गुलाई दे देंगे, ये हमारी फ्रंट की शेप हो जाएगी। इस तरह से ये देखिए फ्री हैंड से शेप दे देंगे हम यहाँ। मैंने बिल्कुल डिटेल में आपको आस्तीन की ड्राफ्टिंग बताई है। बहुत ही आसान तरीका है ये। अब इसे कट कर लेते हैं, लेकिन बैक पार्ट के हिसाब से कट करेंगे हम इसे यहाँ पर। नॉचेस लगा देंगे यहाँ। नीचे से भी कट कर लेते हैं इसे। अब हम दोनों पार्टों को खोल लेंगे और फ्रंट की शेप दे देंगे। यहाँ से इसे खोल लेंगे पहले। अब ये देखिए, इस तरह से दोनों पार्टों को खोल लिया है हमने। अब शेप दे देंगे आप फ्रंट की। इसमें हमें ये टुकड़े जोड़ देने हैं। ये देखिए, ये हमारी शेप भी लग गई है फ्रंट की। अब हम हमारे जो लाइनिंग के पार्ट हैं, इन्हें मेन फैब्रिक पर रखेंगे। ये हमारा मेन फैब्रिक है, इस पर रखते हुए इन्हें कट कर लेंगे। आइए इन्हें कट कर लेते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमने सभी पार्ट्स को मेन फैब्रिक पर रखकर कट कर लिया है। इस तरह से हमारे अस्तर वाले ब्लाउज की कटिंग हो गई है। अब हम इसकी हुक और आई की पट्टी कट कर लेते हैं। पाइपिंग हम इसमें गोल्डन कपड़े से लगाएँगे तो वो हमने यहाँ पर अभी कट नहीं की है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमने हाई की पट्टी कट कर ली है। इसकी चौड़ाई तीन इंच रखी है और ये हमारी हुक की पट्टी है, ये हमने दो इंच की चौड़ाई रखी है इसकी। तो इस तरह से हमारी ब्लाउज की कंप्लीट कटिंग हो गई है। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।